आगे के दुर्ब जीतने से पहले हमें कम से कम पहले पर फोकस करना चाहिए। आपके प्रस्णों पर आपको उत्तर देने, डिस्कस करने हैं, आये हुए हैं। ये एक्जाम जुलाई लास्ट में या फिर अगस्त, मिड तक ये एक्सवी कमिटी को में को से नहीं है। हलो एव्रिवन, मैं सचिन्त ओमर, आप सब का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ टेस्ट बुक्स ओपर कोचिंग्स में। बचे आप लोगों के बहुत सारे questions होते हैं जब हम आप लोगों से वाइटी पर sessions लेते हैं तो उसमें आप लोग हमसे बहुत सारे questions पूछते हैं अलग-अलग exam से related पूछते हैं तो आज का हमारा ये शांदार सा session होगा आप लोगों के उन तमाम questions को solve करने के लिए इसके भाई बनों का हारदिक स्वागत है अब नंदन है आज के इस session में और जैसा कि अभी sir ने बताया कि बहुत सारे आप लोगों की जो जिग्यासा होती है चाहे वो UPT, GTP, PGT को ले करके हो चाहे वो DSSB को ले करके हो चाहे वो NVS को ले करके हो बहुत सारी आप लोगों की जो ज्याशा होती है कि परिक्षा कब होगी, पैटर्न क्या रहेगा, नई वेकेंसी कब आएगी, तो आज इन बहुत सारे मुद्दों पर हम और सचिन सर आपके बीच जो है आपके प्रशनों पर आपको उत्तर देने, डिस्कस करने हैं, आए हुए हैं, तो हम आप सभी लोगों का एक बार फिर से हारदिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं आज के इस सेशन में. तो सर जी स्टार्ट करते हैं यूपी टीजीटी पीजीटी एक्जाम से, तो बच्चों का बहुत सारे कोशन्स आपके सेशन्स में भी पूछे गए जब आपने मैरतन ले और बहुत सक्सेस्फूल मैरतन रही तो मुबारक बात आप सब आपको, धन्यवाद, धन्यवाद सर तो उसमें सर अक्सर मैंने देखा कि एक कोशन्स बहुत कोमन है कि यूपी टीजीटी पीजीटी एक्जाम कब होगा? तो देखो ये सर दो हजार बाईस से ये पेंडिंग है और बहुत सारे बच्चों ने इसके फोर्म भी फिल किया है, बहुत दिनों से इंतजार कर रहे है तो आप अपने अनुभाव का इस्तेमाल करते हैं आप बताईए सर कि एक्जाम कब तक होने की पोसिबिलिटीज है? देखे सर सबसे पहले तो सभी बच्चे ये जान जाएं कि जो प्राथमिक, माध्यमिक और उच्चे ये तीनों जो सिख्षा के बोर्ड तहमारे थे, इनक Hersयों की न्यूकती की प्रक्रिया चल रही है और यह प्रक्रिया भी लगभग पूंढ होने वाली है और जैसे ही ये प्रक्रिया पूंढ होती है, वैसे ही सबसे प्रथम प्रियारटी पर जहां तक मुझे लगता है कि यूपी टी-जटी-पी-जटी का एक्जाम होगा. तो अगर हम एक सामान्य तोर पर बात करें तो मैं बच्चों को ये जरूर कहूंगा कि हो शकता है नौमबर से दिसंबर के मद आपको UPTGT PGT की परिक्षा देने को मिले तो नौमबर से दिसंबर लेकिन एक बात मैं जोड करके तब बात को यहां रोपूंगा कि बेटे जिस समय प पहलता चाहिए तो उस समय पढ़िए जब लोग सो रहे हैं तो अब जो तैयारी करेगा वही सफल होगा सर इसी बात को लेकर आपने बात बोली तो मुझे एक बात याद अगी जब मैं परिप्रेशन में था तो मैं पढ़ रहा होता तो मैं सोचता था कि बाकी लोग जो मेरे कॉंपटिशन में वो क्या कर रहे होंगे अगर मेरा दिमाग ये आंसर करता था कि वो सो रहे होंगे तो मैं इसलिए पढ़ता था कि मुझे उनसे आगे निकलना है अगे निकलना है अगर मेरा दिमाग ये आंसर कर रहा है कि वो अब पढ़ रहे होंगे बिल्कुल आएंगी सर, बिल्कुल आएंगी, क्योंकि देखे, आप जानते हैं कि मार्च में जो है, रिटार्मेंट होता है, तो मार्च हमारा निकल गया, और ये अब जो पद रिक्थ हुए हैं, तो ये निश्चित रूप से नए विग्यापन में एड होंगे, और नए मिलेगा यह भी मैं आपको बता दूं संभावना है कि नए वर्ष में सरकार हमारे विद्यार्थियों को हमारे भाई बहनों को निश्चित रूप से एक नई वैकेंसी का तुफा देगी और यह वैकेंसी भी अच्छी खासी होगी लेकिन एक चीज फिर मैं वही कहूंगा कि प जनी तैयारी रखिए कि जब भी एक्जाम हो जब नई वैकेंसी आए बस एक सीट आपकी होनी चाहिए दुर्ग की बात हुई देखो सर कम से कम आगे के दुर्ग जीतने से पहले हमें कम से कम पहले पर फोकस करना चाहिए हम इधर उदर नहीं दोड़ सकते हैं बहुत ज्या सर बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने और जैसा कि अभी बीच में हमने क्लास के दौरान भी बच्चों को बताया था कि जब तीनों बोर्ड का एक ही करन हुआ तो जो नई गाइड लाइन आई उस नई गाइड लाइन में ये बात असपश्ट लिखी हुई है कि नेक्स् सबसे में हम बताएं आपको जैसे जी आई सी का पेपर देते हैं तो उसमें 120 कोश्चन उनके सब्जेक्ट के होते हैं 30 कोश्चन जीके जीएस के होते हैं तो मुझे जहां तक पूरा वो है कि यही सेम पैटर्न यहां भी फालो होगा 120 कोश्चन आपको प्रशन अपने हिंद जीएस के नाम पे दो चार कोश्चन पूछ लें तो मैं नहीं बता सकता मैं बहुत ओपन के काता हूं तो इसलिए मैं अपने बच्चों को यह भी आगाह कर रहा हूं कि अगर नए विज्यापन में नौकरी लेनी है तो जीके जीएस भाईया पढ़ना सुरू कर दो अब हमा जीए जीए चुशन है जिन छीज को मैंने भी देखा है तो कुछ प्रस्ट ऐसे भी हैं जो मैं भी आप से जानना चाहूंगा कि जिन पर आपके अनुभव का लाभ मैं अपने बच्चों तक पहुचाना चाहूंगा और वो ये सबसे पहला जो कोश्चन है सर कि D-Tripal S.B. क कि एक्जाम के कब तक होने की संभावना है देखो सर अगर मैं फ्रेंकली बोलू तो बहुत जादा इंतजार बच्चों को करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अब यह एक्जाम जुलाई लास्ट में या फिर अगस्त मिड तक यह एक्जाम होने की पूरी पूरी यह एक्जाम होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज हैं तो अपने बच्चों से आप भी हम भी यह कह रहे हैं कि आप लोगों को एफट डवल करने की जरूरत है तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि सर का सीधा यह कहना है कि भाईया अब डू आरडाई वाला समय आ गय तो अब परिक्षा के लिए समय बचा नहीं है, तो फटा-फट जिन बच्चों ने कोर्स परचेज नहीं किया है, तो भईया जल्दी से कोर्स परचेज करो और फटा-फट आगे की तैयारी में लगो और बिल्कुल दिन रात एक कर दो, तो हम अपने बच्चों की तरफ से एक जिग्यासा सर हमारे बच्चों की और भी है, कि क्या DSSB PRT की वेकेंसी हमें जल्द देखने को मिल सकती है, बिल्कुल सर देखें, TGT-PGT का अल्रडी नोटिफिकेशन आ चुका है, अभी ये PRT का थोड़ा रुका हुआ है, बट ये कंफर्म है कि TGT-PGT के एक्जाम से प पर मुहर लगाई, कि बहुत जल्दी आपको DSSB PRT की वेकेंसी भी देखने को मिलेगी, इसके अलामा सर, एक थोड़ी सी जिग्यासा और हमारे बच्चों की है, और आगे बढ़ते हुए क्रम में कि जो नवोदे विद्याले की वेकेंसी है, ये लगभक कब तक आ जाएगी और इसमें कितने पद आने की संभावना है, देखो सर, वर्तमान समय में हम देखें सर, तो अगले महीने, यानि कि जुलाई 15 से लेकर, अगस्त 15 तक, इसके लगभक 10,000 पदों के लिए नोटिफिकेशन जारी होने वाला है, तो ये भी एक अच्छी खासी वेकेंसी है, और बहुत शांदार मौका है, हम सभी स्टुडेंट्स के लिए भी, और हमारे जितने भी विध्यारती लोग हैं, वो सब अपनी तैयारी में पौन रोप से जुटेंगे, क्योंकि ये भी 10,000 वेकेंसी सर, कम नहीं होती है, बहुत अच्छी वेकेंसी हैं, और 100% ये 15 जुलाई स पंदर अगस्त के बीच में नोटिफिकेशन नया आजाएगा, तो सर बिल्कुल वो हमारे हां हिंदी में कहते हैं, आपके मुह में घी सक कर, तो जो है, हमारे बच्छों की तरफ से, क्योंकि इतनी बड़ी वेकेंसी हमें बहुत दिनों बात देखने को मिलेगी, इतना आने वाली हैं सर, सो परसेंट, जी, तो विजे सर, हमारी एक जिग्यासा आपसे और भी बहुत बड़ी जिग्यासा है, और बहुत सारे स्टुडेंस की जिग्यासा है, बेसिकली उन्हीं की है, और उनकी तरफ से मैं आपसे पूछ रहा हूं, तो यह हमारे इस फेस टू नो की है, तो आप इसके बारे में भी हमारे स्टुडेंस सर, यह बहुत अच्छा आपने प्रशन भी किया, और इस प्रशन में आपने एक बड़ी अच्छी बात जोड़ी, कि अरजुन मुंडा साहब ने यह जो एक ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने बताया था, कि EMRS में लगभग जो है, 35,000 के आसपास वेकेंसी हैं, तो जो पिछली 10,000 हुई हैं, अगर में भी मान लीजे हम उन्हें भी यहां से अलग कर लें, तो भी लगभग 25,000 के आसपास तो पद बनते हैं, और यह पद जो है, कि अक्टूबर, नौंबर के मद, निश्चित रूप से EMRS क भी बड़ी वेकेंसी आएगी, जो की 25,000 के आसपास पदों पर 20 से 25,000 के आसपास पदों पर जो है, नुक्ती होगी, तो आप इसे कंफर्म कर दे रहे हैं, तो इसके भी प्रिपरेशन आप लोग अभी से स्टार्ट कर दो, क्योंकि यह भी एक बहुत बड़ी वेकेंसी है, जैसा सर ने कहा कि 20 से 25,000 के वेकेंसी आने वाली है, तो यह भी एक तरीके से लोटरी है सर, और इसके भी प्रिपरेशन आप लोगों को बहुत अच्छे से स्टार्ट कर देनी है, सर एक बहुत बड़ा मुदा आजकल चाया हुआ है, वो है पेपर लीग का मुदा, एक बच एक बाद घर तक पहुचने से पहले उस तक ख़वर आती है कि पेपर लीग हो गया है, तो जिसका एक्जाम बहुत अच्छा हो गया है, जिसने बहुत महनत की है, जो आगे चलकर हो सकता है कि ओवरेज हो जाए, तो यह उस पर बहुत बड़ा आगात होता है सर, तो पेपर लीग के सर, यह कारण क्या हो सकते हैं, क्या वज़े हैं कि यह इतने लीग हो रहे हैं, देखे सर, अगर हम पेपर लीग की बात करें, तो कहीं न कहीं, वरतमान में यह मुद्दा जो है, एक बड़ा मुद्दा है, जी, नो डाउट, क्यूंकि अभी आप देखिए, कई परि इतने दिन के उसके किये कराये पर पानी फिर गया, तो कहीं न कहीं, जो है, एक, जो मतलब देखिए, कोई भी यह नी चाहता कि हमारे उपर दाग लगे, तो हम किसी को भी प्रतेक्ष्या परोग शिनवाल तो नहीं कर सकते, पर हम जरूर यह कह सकते हैं, कि सिस्टम में कुछ गोपनियता ऐसी भी हो, दिखे, एक चीज मैं बताऊं सर, सामान्य तोर पे हम सभी लोग जानते हैं, कि जब एक ही सिस्टम के थ्रू चीजें होने लगती हैं, तो धीरे-धीरे बाहरी व्यक्ति उस सिस्टम में अपनी पैट बनाने लगते हैं, और यही मूल वज़ा है, ना कोई चाहता है कि पेपर लिखो, क्योंकि इससे सब पर ना कोई आयोग, ना कोई सरकार, कोई यह चाहता सर, क्योंकि इससे उन पर आखे उठता है, तो मूल रीजन जो मुझे लगता है, एक निस्पक्ष भाव से, कि एक ही ट्रेंड पर जब चीजें चलने लगती है तो जो लोग हैं, वो धीरे-धीरे उसमें पैठ बना लेते हैं, और जब पैठ बना लेते हैं, तब उस चीज को वो जो है, कैप्चर करने लगते हैं, तो कहीं न कहीं इस सिस्टम को एक सुधार किया शकता है, बाकि मैं आप से भी जरूर यह कहूंगा कि सर, अगर इस पर आप भी कुछ कहना चाहें कि आपकी राय क्या है? देखो सर, यह जो पेपर लीक का मामला है, यह मैं क्लोजली पर निगा बनाए हुए हूँ, यह ज़्यादा बढ़ गया है जब से यह टेक्नोलोजी बढ़ गई है, बिल्कुल, तो टेक्नोलोजी का इस्तेमाल करके पेपर लीक होना, और हर तरीके का पेपर लीक हुआ है, मगर एक बोर्ड ऐसा है हिंदुस्तान में, जिसका आज तक कोई पेपर लीक नहीं हुआ, वो है UPSC, UPSC का कभी कोई पेपर लीक नहीं हुआ, और ना उसके होने के कोई पोसिबिलिटी है, क्योंकि उसकी गोपनियत असर इ बहुत मुश्किल काम है, तो यहां इस मुद्दे पर हम यह पहुँच सकते हैं, कि हिंदुस्तान में पेपर लीक रोकना इंपोसिबल नहीं है, यह पूरी तरीके से समभव है, कि सरकार अगर ठीक से काम करे, अगर सिस्टम ठीक से काम करे, उसे अपडेट किया जाए, जैस मैं सर सक्सेस को इतना जादा अपने उस पर ले लिया है, कि चाहे वो किसी भी रास्ते पर चल कर आए, हर इनसान को, अपने रिलेटिव को, अपने आप को सक्सेस देखना है, उसका रास्ता बले ही कुछ भी हो, चाहे गलत रास्ते पर ही चल कर क्यों नहीं हो, मैं सर सारा ज ग्रूप में साथ देते हैं बले ही उन्हें जेल का रास्ता देखना पड़े तो सर मेरा मानना यह है कि थोड़े से अपडेट होते ही यह सारी चीजे रुख जाएंगी क्योंकि हमारे सामने एक सीदे तोर पर UPSC एक साक्षे के तोर पर है कि यह रोका जा सकता है यह संभव है यह impossible नहीं है बिल्कुल सर देखे बिल्कुल सर ने सही कहा कि लोगों के लालच को नहीं रोका जा सकता लोगों के नौकरी पाने की लालसा को नहीं रोका जा सकता पर हम सिस्टम ऐसा बनाए कि वो लोग वहां तक पहुंची ना पाई और जो मिहनती हैं इमांदार हैं उन्हीं को नोकरी मिल पाई अच्छे सर में कोशन और आपसे एक अंतिम कोशन आपसे है सूपर टेट और यूपी टेट इस साल में क्या संभव है देखे सर प्रशन आपका ही नहीं ये कई लाख हमारे बच्चों का है जो प्राथमिक की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों से ये बात जरूर कहना चाहेंगे कि बेटा हिम्मत नहीं हारिएगा और यकीन करिएगा आपको वैकेंसी मिलेगी ठीक है मैं बिल्कुल एकुरेट समय नहीं कहूंगा सर लेकिन मैं आपको ये जरूर कहूंगा कि आपको विज्यापन मिलेगा टेट सूपर टेट की परिक्षा फिर से होगी और इसके लिए आप अभी से कमर कस लीजिए क्यूंकि ये भी संभव है कि जल्द ही यूपी टेट का विज्यापन आपको देखने को मिले और फिर उसके बाद यूपी टेट कराने के बाद सूपर टेट वो पद कितने होंगे वो उस समय पर डिपेंड करेगा परिष्थितियों पर डिपेंड करेगा लेकिन निश्चित रूप से प्राथमिक की वेकेंसी आएगी ये ये बिल्कुल तेह है तो आप लोग बिल्कुल हिम्मत नहीं हा रही है क्योंकि लंबे समय से ना आने से सर ना हमारे बच्छी परिषान सर पता नहीं अब हम तो आएगी आप लगे रहिए और जूडे रहिए और पढ़ते रहिए सूरी टू इंटरप्यू सर माना जाता है कि अकसर जीत उसकी हो जाया करती है जो हार को टालता चला जाता है आपने बस क्या करना है के हार को टालते होए चले जाना है लास्लि आप प्री की जीत होगी आप ने सर एक्जेक डेट नहीं बताई पर फिर भी मैं आपके मुझसे उगलवा लेना चाहता हूं ये बात, तो क्या ये इसी साल संभव है, क्या ये दिसंबर तक पोसिबल है कि इसका कोई नोटिफिकेशन आ सकता है, उपी टेट का नोटिफिकेशन आ सकता है, और जैसे ही यूपी टेट का एक्जाम खतम होगा, देखें, मैं इसके दीजे भी आपको एक रिजन बताता हूं, कि कोई भी सरकार पहले, जैसे हमारी कोई भी गवर्मेंट हो, ठीक है, बेकेंसी कितनी भी लेट हो, पर एक जो सामान ने हमारा प्रोसेस है, कि पहले प्री होगा, आफ्टर मेंस, जो है, उसके बाद मेंस होग तो जैसे यूपी टेट हमारा जो है, यह क्वालिफाइंग एक्जाम है, अगर हम डाइरेक्ट सूपर टेट, कोई भी सरकार डाइरेक्ट सूपर टेट ला देती है, तो जो बच्चा पिछले यूपी टेट में नहीं बैठ पाया था, और इतने लंबे समय से तैयारी कर रह तो नए वर्ष में निश्चित रूप से आपके हाथ में ये विज्यापन होगा, अच्छा सर इन सब के अलावा मेरा एक special question है आप से, देखो सर हमारे student बहुत महनती है, दिन रात महनत करते हैं, एक लंबे समय तक preparation भी कर रहे हैं, मगर सर फिर भी कही न कहीं उन्हें हमारे support की जरूरत है, और ऐसा हमारा जो test book super coaching है, वो उन्हें बहुत मामलों में help करता भी है, हम वाइटी पर बहुत सारा content free में दे रहे हैं, हर रोज question answers कराते हैं, practice कराते हैं, करत करत अभ्यास के जर्मत होत सुजान, बिल्कुल, बिल्कुल, तो सर कुछ courses भी हैं हमारे पास, इन जितने भी हमने UP, TGT, PGT कही, PRT की कही, DSSB की बात कही, NVST कही, तो बच्चों की help करने के लिए क्या हमारे पास कुछ courses भी हैं क्या, बिल्कुल हैं सर, जैसा कि हम बच्चों को रोज बता रहे हैं, कि DSSB को हम लोगों ने बिल्कुल उसके frame में बांद कर उसका एक अलग से course बनाया है, उसमें वो चीजें हैं, जितना content आपकी परिक्षा में आता है, बिल्कुल वो content आपको मिल रहा है, तो अगर आप इमांदारी से वहां पूरा इमांदारी से मेहनत करिए, तो आपके सफल होने के chances 99% बढ़ जाते हैं, दूसरी चीज सर, NVS, नवो देविद्या तो अब इसमें भी जो है, बिल्कुल इनके जो जिस pattern पर जिस तरह से प्रश्न है, बिल्कुल वैसा course है, और मैं आपको एक बात बताते हुए, थोड़ा सा अच्छा भी लगता है, कि हमारी content टीम इतना बढ़ियां काम कर रही है, कि सर मुझे लगता है कि market में हम वो पहले स स्थान है, जिन्हों ने कि बिल्कुल वे एक दम उनके recording course तयार किया है, जब मैं preparation में था सर, आइस की preparation में था, तो मुझे सिखाया गया था, कि selection आपका क्या पढ़ना है ये जानकर नहीं होगा, आपका selection होगा, क्या नहीं पढ़ना है, बिल्कुल सर, market में और हमारे पास content इतना जादा है, कि हमारे पास brain space कम पढ़ जाता है, तो हमें अपने syllabus कितना depth में जाना है, ये हमें बहुत blindly उसमें उस पे काम करना पड़ता है, अगर हम कुछ extra पढ़ना शुरू करेंगे, तो हमने जरूर है, कि जो पढ़ना था, वो छूटेगा हम से, तो हमारे आपने अ तो ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी चीज है, कि उन्हें extra कोई जादा effort लेने की जरूरत नहीं है, वो बस आए और वो ही पढ़े जो हम लोग पढ़ा रहे हैं, और उनका बेड़ा पार हो जाएगा, ठीक है, तो दोस्तों, इस session हम यहीं पर समात करते हैं, comment box में भी, और ऐसा ही एक और session में और विजय सर या बाकी दूसरी faculties भी, ऐसे ही session आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे, आपके मनों में जो जिग्याशा हैं, जो questions हैं, जो डर है, वो सब दूर करने के लिए हम सब यहाँ available हैं, तो अभी के लिए इतना ही रखेंगे, thank you so much स समस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद सभी को